हेलो स्टूडेंट्स, तो इस नई जो यूट्यूब चैनल इस पे आपका स्वागत है। तो आज हम लोग कुछ नया पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो अब तक जो पढ़े उसके अलावा अब नया चीज़ देखते हैं। तो हम लोग शुरू करेंगे पाचन तंत्र। तो पाचन तंत्र तो क्या है कि जो भोजन है उसका पाचन, लेकिन सबसे पहले ज़रूरी हमारे लिए ये जानना कि हमारा भोजन क्या होता है। तो भोजन में मुख्य रूप से हम क्या लेते हैं, न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, पोषक तत्व लेते हैं, और यही पोषक तत्व क्या करते हैं, हमारे शरीर को पोषण प्रदान करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम जानेंगे न्यूट्रिशन क्या होता है, पोषण क्या होता है, उसके बाद जानेंगे पोषक तत्व क्या होते हैं। तो ऐसे पदार्थ जो जिनके सेवन से हमें क्या मिले, पोषण मिले, अर्थात हमारे शरीर की वृद्धि विकास के लिए ज़रूरी है, ऊर्जा के लिए ज़रूरी है, तो ऐसे पदार्थ को, ऐसे कार्बनिक पदार्थ को हम क्या कहते हैं, पोषक तत्व कहते हैं। और पोषक तत्व क्या करते हैं, हमारे शरीर को पोषण प्रदान करते हैं। तो पोषक तत्व न्यूट्रिएंट्स कौन-कौन होते हैं? न्यूट्रिएंट्स बेसिकली दो प्रकार के होते हैं। एक को बोला जाता है Macronutrients और दूसरे को बोला जाता है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। तो न्यूट्रिएंट्स अर्थात पोषण, जो पोषक तत्व होते हैं वो दो प्रकार के, Macronutrient और माइक्रोन्यूट्रिएंट। मैक्रो में हम लोग पढ़ते हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और लिपिड तथा फैट। और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में हम लोग पढ़ते हैं जो आयन्स होते हैं, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोडियम इत्यादि। तो ये सब क्या है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, और ये क्या है, Macronutrients हैं। तो हमारा टॉपिक यहाँ से शुरू होता है, देखिए लिखा हुआ है Macronutrients. ठीक है, तो Macronutrients में हम लोग पहले पढ़ेंगे कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में, फिर पढ़ेंगे प्रोटीन के बारे में, फिर हम लोग पढ़ेंगे लिपिड्स के बारे में, लिपिड्स या जो फैट बोलते हैं उसके बारे में। ठीक है, तो Macronutrients में हम लोग सबसे पहले किसका पढ़ने जा रहे हैं, कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो कार्बोहाइड्रेट के जो क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे उसके बाद हम लोग क्लासिफिकेशन में पहला है मोनोसेक्राइड्स, दूसरा है डाइसेक्राइड, तीसरा है पॉलीसेक्राइड्स। फिर है सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट क्या क्या होते हैं, गुड एंड बैड क्या क्या होता है। कार्बोहाइड्रेट कुछ तो हमारे लिए अच्छे हैं। कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं, शरीर में ऊर्जा देते हैं। ग्लूकोज, ग्लूकोज क्या है, कार्बोहाइड्रेट है, और ये हमारे शरीर को ऊर्जा देते हैं। तो जो Macronutrients में जो कार्बोहाइड्रेट है, शरीर को केवल कार्बोहाइड्रेट ही ऊर्जा दे सकता है, बाकी प्रोटीन और लिपिड शरीर को ऊर्जा नहीं देते हैं।
तो शरीर में ऊर्जा देने का काम एकमात्र किसका है? कार्बोहाइड्रेट है। प्रोटीन और जो फैट है या लिपिड है, ये हमारे शरीर के वृद्धि और विकास के लिए ज़रूरी है, लेकिन ऊर्जा नहीं देते हैं। ऊर्जा केवल कौन देता है? कार्बोहाइड्रेट। तो कुछ कार्बोहाइड्रेट हमारे लिए अच्छे हैं, कुछ हमारे लिए बुरे हैं। तो हम लोग देखेंगे कि गुड कार्बोहाइड्रेट कौन है और बैड कार्बोहाइड्रेट कौन है। फिर देखेंगे डिफरेंसेस, दोनों में अंतर गुड और बैड कार्बोहाइड्रेट्स में। फिर देखेंगे ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या होता है। फिर देखेंगे कार्बोहाइड्रेट का पाचन और उनका अवशोषण कैसे होता है, कार्बोहाइड्रेट का हमारे शरीर में क्या योगदान है, फंक्शंस। और लास्ट में देखेंगे डेफिशिएंसी, कार्बोहाइड्रेट की कमी से क्या बीमारी हो सकती है। और लास्ट में है आपका रिकमेंडेशंस, क्या क्या रिकमेंडेशन होता है नॉर्मल कार्बोहाइड्रेट डाइट्स के लिए। तो आइए शुरुआत करते हैं कार्बोहाइड्रेट से। तो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में हम लोग क्या होते हैं पहले उसके उसके बारे में बताया गया है। So a range of nutrients that provide energy, जो हमारे शरीर को क्या देते हैं, ऊर्जा प्रदान करते हैं। And are essential for growth, जो हमारे शरीर के वृद्धि और शरीर को बनाए रखने में जो सहायक होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट्स कहते हैं, पोषण कहते हैं। हिंदी में इसको पोषण कहते हैं, पोषक तत्व, न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्व। शरीर के क्रिया के लिए क्या है, शरीर के आवश्यक क्रियाओं के लिए हमारे लिए पोषक तत्व जरूरी होते हैं, essential for proper body function. And the body requires large amount of them. और शरीर इसके में, शरीर में क्या है, इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है, शरीर को इसकी आवश्यकता है। किस लिए? शरीर को अपने कार्य करने के लिए। All the macronutrients must be obtained through diet. सारे मैक्रोन्यूट्रिएंट्स लगभग लगभग कहाँ से प्राप्त होते हैं हमें? हमारे भोजन, डाइट से प्राप्त होते हैं। So the body can not produce macronutrients on its own. शरीर अप, शरीर में हम कार्बोहाइड्रेट्स की उत्पादन अपने आप नहीं कर सकते हैं। कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर में कैसे आता है? एकमात्र सोर्स है कहाँ से? भोजन से, हमारे डाइट से। Three macronutrients are there. कौन कौन मैक्रोन्यूट्रिएंट्स? तीन हैं, तो कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है और फैट है। कार्बोहाइड्रेट्स हैं, प्रोटीन है, फैट है। फैट को हम क्या बोलते हैं? लिपिड्स भी कहते हैं। सो, कार्बोहाइड्रेट्स क्या है? अब शुरुआत हो गया हमारा carbohydrates. Key component of diet, हमारे भोजन का मुख्य स्रोत क्या है? हमारे भोजन का मुख्य अवयव कह सकते हैं क्या है? कार्बोहाइड्रेट है। कार्बोहाइड्रेट में क्या क्या होते हैं? शुगर, स्टार्चेज एंड फाइबर्स, जो कि फाइबर कहाँ पाए जाते हैं? फ्रूट्स में पाए जाते हैं, अनाज में पाए जाते हैं, सब्जियों में पाए जाते हैं और दूध के जो प्रोडक्ट्स होते हैं, मिल्क प्रोडक्ट्स में पाए जाते हैं। ठीक है। One of the basic food groups, ये क्या है? एक बहुत ही बेसिक फूड ग्रुप्स है और ये हमारे जो डाइट, अगर हेल्दी डाइट के लिए क्या है, एसेंशियल है। Are important to a healthy diet. अगर आप हेल्दी डाइट लेते हैं तो उसमें कार्बोहाइड्रेट को हम इंक्लूड करते हैं। Body's main source of energy, देखिए लिखा हुआ है, शरीर में एकमात्र जो ऊर्जा का जो उत्पादन करता है, जो हमारे शरीर में ऊर्जा बनाता है, वो कौन बनाता है? कार्बोहाइड्रेट। प्रोटीन, फैट किसी तरह से ऊर्जा का निर्माण नहीं करते हैं। So body's main source of energy, ऊर्जा का स्रोत है हमारे शरीर का। Recommended daily amount of carbohydrates for adult 135 gram. वयस्कों के लिए कितना कार्बोहाइड्रेट डेली लेना चाहिए भोजन में? 135 ग्राम कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता हमारे शरीर को डेली होती है एक अडल्ट को। Should be between 45% and 65% of total calories. हम जितना कैलोरीज लेते हैं उसमें से 45 और 65% क्या होना चाहिए? कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए। 1 gram of carbohydrates equals about 4 calories. 1 gram carbohydrate को अगर आप जलाएंगे, बर्न करेंगे तो कितना ऊर्जा देगा? 4 कैलोरीज ऊर्जा देगा और इसको बोलते हैं कैलोरीफिक वैल्यू। तो कार्बोहाइड्रेट की कैलोरीफिक वैल्यू कितनी होती है? 4 कैलोरीज, या इसको जूल भी कह सकते हैं आप, ठीक है। सो 4 कैलोरीज 1 ग्राम कार्बोहाइड्रेट को बर्न करेंगे या 1 ग्राम कार्बोहाइड्रेट जलने पे कितना ऊर्जा देगा? 4 कैलोरीज। तो इसकी कैलोरीफिक वैल्यू कितनी हुई? 4 कैलोरीज। क्लासिफिकेशन है, इसका जो क्लासिफिकेशन है क्या क्या से बना होता है कार्बोहाइड्रेट? कार्बोहाइड्रेट में कार्बन होते हैं, हाइड्रोजन होते हैं और ऑक्सीजन होते हैं, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट्स में क्या होते हैं? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। तो इसका जो जनरल फार्मूला होता है वो होता है C N H two O whole N. ये होता है कार्बोहाइड्रेट का जनरल फार्मूला। और अगर आप एन इक्वल टू सिक्स लेते हैं तो ये हो जाएगा C six H twelve O six, ये ओ है, ओ सिक्स। ये फार्मूला किसका हो गया? ग्लूकोज का। तो ग्लूकोज क्या है? सबसे सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट है, सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट है।
सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट है। तो कार्बोहाइड्रेट का general formula C N H two O whole N, और इसमें अगर एन इक्वल टू सिक्स लीजिएगा तो C six H twelve O six, जो कि ग्लूकोज का फार्मूला है, और सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट क्या है? ग्लूकोज है। तो क्या चीज़ से बने होते हैं? कार्बन, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, तीन चीज़ से बने होते हैं। थ्री मेन ग्रुप्स, इसमें तीन मेन ग्रुप्स कौन-कौन होते हैं? पहला है मोनोसेक्राइड, दूसरा है डाइसेक्राइड, तीसरा है पॉलीसेक्राइड्स। तो ग्लूकोज क्या है आपका? ग्लूकोज है मोनोसेक्राइड्स। तो इसमें तीन ग्रुप हैं, मोनोसेक्राइड, डाइसेक्राइड और पॉलीसेक्राइड। तो जो आपके मोनोसेक्राइड हैं वो क्या होते हैं? सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट। और ग्लूकोज क्या है हमारा? मोनोसेक्राइड्स है। आप दो मोनोसेक्राइड्स आपस में मिलकर क्या बनाते हैं? डाइसेक्राइड्स बनाते हैं। और डाइसेक्राइड्स फिर फर्दर आपस में जुड़कर क्या बनाते हैं? कम से कम हजार डाइसेक्राइड मान लीजिए या हजार मोनोसेक्राइड्स यूनिट आपस में मिलके क्या बनाते हैं? पॉलीसेक्राइड्स बनाते हैं। ठीक है, तो मोनोसेक्राइड्स क्या हो गया? Simple simple carbohydrate like glucose. और एक से दस मोनोसेक्राइड्स आपस में मिलेंगे तो क्या बनाएंगे? डाइसेक्राइड्स। दो मिलेंगे डाइसेक्राइड, तीन मिलेंगे ट्राई, फोर मिलेंगे टेट्रा, ऐसा करके बनता है। ठीक है, और लास्ट में है polysaccharide. Thousand unit of monosaccharides आपस में मिलेंगे तो क्या बनाएंगे? पॉलीसेक्राइड। जैसे स्टार्च क्या है? पॉलीसेक्राइड है। ग्लाइकोजन क्या है? पॉलीसेक्राइड्स है। काइटिन क्या है? पॉलीसेक्राइड्स है। ठीक है, सो लिखा हुआ है starch polysaccharides, polysaccharides containing starch. ठीक है, इसका एग्जाम्पल है एमाइलोज, एमाइलोपेक्टिन। ठीक है, नॉन स्टार्च पॉलीसेक्राइड्स, कुछ पॉलीसेक्राइड जो नॉन स्टार्च हैं उसका एग्जाम्पल है सेल्यूलोज एंड हेमीसेल्यूलोज। ठीक है, सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज ये क्या है? नॉन स्टार्च पॉलीसेक्राइड्स हैं। अब आप देख सकते हैं मोनोसेक्राइड शुरू किया गया। मोनोसेक्राइड क्या होते हैं? स्मॉलेस्ट पॉसिबल शुगर यूनिट, सबसे छोटा जो शुगर यूनिट है उसको क्या बोलते हैं? मोनोसेक्राइड बोलते हैं। इसका जो फार्मूला है C H two O whole N, क्या है? C H two O whole N, अभी आपको बताया था। एग्जाम्पल क्या क्या है? ग्लूकोज, गैलेक्टोज और फ्रक्टोज। ग्लूकोज, गैलेक्टोज और फ्रक्टोज क्या है? मोनोसेक्राइड्स है, सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट हैं। Glucose is a major source of energy for cell. कोशिका का जो ऊर्जा का मुख्य स्रोत है वो क्या है? ग्लूकोज है। और हमारे भोजन का पाचन के पश्चात भी क्या बनता है? ग्लूकोज बनता है। वो ग्लूकोज कहाँ चला जाता है? तो छो-, बड़ी आंत और छोटी आंत से वो अवशोषित कर लिए जाते हैं रक्त वाहिकाओं के द्वारा और लीवर में पहुंचा दिया जाता है। ग्लूकोज स्टोर होता है और विभिन्न प्रकार के जितने भी टिश्यूज़ हैं हमारे ऊतक, सब में ग्लूकोज पहुंचा दिया जाता है। और जब ग्लूकोज टिश्यू में जाकर स्टोर हो जाता है तब क्या होता है? हम जो ऑक्सीजन लेते हैं रेस्पिरेशन में, श्वसन में, वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज जो आपके टिश्यू में उपस्थित है वो क्या होते हैं? टूटते हैं, और टूटने के पश्चात वो ग्लूकोज क्या देता है हमें? ऊर्जा देता है। किस रूप में? एटीपी के रूप में, ठीक है। और बदले में एक CO2 toxic gas का भी निर्माण करता है, जो CO2 को हम अपने लंग के माध्यम से बाहर कर देते हैं, ठीक है। तो ग्लूकोज, गैलेक्टोज, फ्रुक्टोज क्या है? ये सब सब सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट हैं। और ग्लूकोज है क्या है? मेजर सोर्स ऑफ एनर्जी है, ठीक है। Source of energy of for a cell, कोशिका के लिए, कोशिका में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या होते हैं? ग्लूकोज होते हैं। In human nutrition these includes, हमारे जो पोषण है, मानव का जो पोषण है उसमें क्या क्या है? तो गैलेक्टोज है, most readily available in milk. Galactose कहाँ पाए जाते हैं? मिल्क में, दूध में पाए जाते हैं। और जितने भी दूध उत्पादन है, डेयरी प्रोडक्ट्स, उसमें पाए जाते हैं, ठीक है। फ्रक्टोज है, mostly in vegetable and fruits, mostly in vegetables and fruits. तो फ्रक्टोज कहाँ पाए जाते हैं? वेजिटेबल, सब्जियों में पाए जाते हैं और फल में पाए जाते हैं। और गैलेक्टोज कहाँ पाया जाता है? मिल्क में और मिल्क डेयरी प्रोडक्ट्स में पाए जाते हैं, ठीक है। दूध से बने हुए जो मिठाइयाँ हो गई और भी चीज़ हो गई उसमें पाए जाते हैं। डाइसेक्राइड्स क्या होता है? तो देखिए, टू मोनोसेक्राइड्स, जब दो मोनोसेक्राइड आपस में मिल जाते हैं और जब दो मोनोसेक्राइड आपस में मिलेगा तो वहां पर जल क्या हो जाते हैं? रिमूव होता है, वाटर रिमूव होता है, ठीक है। ये दो मोनोसेक्राइड है, एक मोनोसेक्राइड दूसरा मोनोसेक्राइड, तो जब भी दोनों के बीच में बंधन होगा तो क्या होगा? जल बाहर चला जाएगा। और जब दो मोनोसेक्राइड्स बन जाएंगे तो क्या हो जाएगा? जब दो मोनोसेक्राइड बन जाएंगे तो ये हो जाएगा डाइसेक्राइड। तो दो मोनोसेक्राइड आपस में मिलते हैं और उनके बॉन्ड बनने के पश्चात जल क्या हो जाते हैं? हट जाते हैं, जल का रिमूवल हो जाता है। तो दो मोनोसेक्राइड से क्या बनते हैं? डाइसेक्राइड्स बनते हैं। तो डाइसेक्राइड से एग्जाम्पल क्या क्या है? Lactose, maltose and sucrose. Sucrose, maltose और लैक्टोज किसके उदाहरण हैं? सुक्रोज, मल्टोज और लैक्टोज उदाहरण है डाइसेक्राइड्स के। तो लैक्टोज कैसे बनता है? जब ग्लूकोज और गैलेक्टोज मिलता है तब क्या बनता है? लैक्टोज बनता है। और लैक्टोज कहाँ पाए जाते हैं? मिल्क में पाया जाता है, दूध में पाया जाता है, ठीक है। तो लैक्टोज कैसे, लैक्टोज क्या है? डाइसेक्राइड है। कैसे बनता है? तो एक ग्लूकोज और गैलेक्टोज मिलते हैं तो क्या बन जाता है? लैक्टोज। कहाँ पाए जाते हैं? दूध, दूध में। सुक्रोज, सुक्रोज कैसे बनता है? तो ग्लूकोज और फ्रुक्टोज जब आपस में मिलते हैं तो क्या बनता है? सुक्रोज बनता है, जो कि हमारे चीनी में पाया जाता है। तो चीनी में जो मिठास है वो मिठास किसकी वजह से है? सुक्रोज की वजह से है, ठीक है। सुक्रोज क्या है? डाइसेक्राइड है। फिर है आपका मल्टोज।
मल्टोज क्या है? Structural motif of starch. Starch का जो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है वो क्या है? मल्टोज। कैसे बनता है? तो एक ग्लूकोज और एक ग्लूकोज, दो ग्लूकोज जब आपस में मिल जाते हैं तो क्या बनाते हैं? मल्टोज बनाते हैं। ये सब सब किसके उदाहरण हैं? ये सब सब उदाहरण हैं डाइसेक्राइड्स के। अब है पॉलीसेकेराइड्स। पॉलीसेकेराइड्स कैसे बनते हैं? तो मेनी मोनोसेकेराइड्स, जब 10 से ज़्यादा हजारों मोनोसेकेराइड्स आपस में जुड़ेंगे तो क्या बनाएंगे? पॉलीसेकेराइड्स बनाएंगे। Acts as food store in plants and animal. जो स्टोरेज फूड होता है हमारे शरीर में वो क्या होता है? ग्लाइकोजन। पौधों में क्या होता है? स्टार्च। ठीक है, तो हमारे शरीर में जो ग्लूकोज बना पाचन के पश्चात, तो कुछ तो ग्लूकोज टिश्यू में चले गए, इमीडिएट वो शोषण की प्रक्रिया के पश्चात हमें एटीपी दे दिए, और जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज होता है उनको स्टोर कर दिया जाता है। कहाँ? लीवर में। किस रूप में करते हैं? ग्लाइकोजन के रूप में करते हैं। और जब हम फास्टिंग करते हैं या जब हम भूखे होते हैं तो वो जो स्टोर फूड है, जो लीवर और मसल में ग्लाइकोजन के रूप में हमने स्टोर किया है, उसको क्या करते हैं? उनका पुनः अपघटन होता है और फिर से ग्लूकोज बनता है, और उस वो ग्लूकोज हमें क्या देता है? एटीपी देता है। तो मनुष्यों में जो या जंतुओं में आप कह सकते हैं कि जो स्टोर फूड होता है वो क्या होता है? ग्लाइकोजन होता है। इस तरह प्लांट में भी जो ग्लूकोज बनता है, हमने फोटोसिंथेसिस डिस्कस किया आपके साथ, तो जो उसमें ग्लूकोज बनता है वो ग्लूकोज को भी स्टोर किया जाता है। किस फॉर्म में? स्टार्च के फॉर्म में। ठीक है, अब प्रश्न ये उठता है, है ना, आप कमेंट करके आंसर बताइएगा। प्रश्न ये उठता है कि हम जब ग्लूकोज बनाते हैं पाचन के पश्चात, ग्लूकोज को जब ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करिएगा तो भी ऊर्जा का नुकसान होता है, और ग्लाइकोजन से जब ग्लूकोज वापस बनाइएगा फास्टिंग के टाइम पे तो भी ऊर्जा क्या होता है? निकलता है। ऊर्जा मतलब ऊर्जा कंज्यूम होता है, एनर्जी कंजम्पशन होता है। दोनों टाइम में ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनना और ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बनना, दोनों में क्या है? ऊर्जा का नाश हो रहा है, एनर्जी लॉस हो रही है, एनर्जी कंज्यूम हो रही है। तो फिर ऐसी प्रक्रिया की क्या ज़रूरत है हमारे शरीर में, जहाँ की एक बार तो आप ग्लाइको ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बनाओ तो भी एनर्जी खर्च करो, और फिर ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बनाओ तो भी एनर्जी खर्च करो। ठीक है, आप कमेंट करके इसका आंसर देंगे, अभी थोड़ी देर में मैं इसका आंसर बताऊंगा आपको। So acts as food stored in plant and animal. Animal में स्टार्च, प्लांट एनिमल में ग्लाइकोजन, प्लांट में starch. Play a structural role in the plant cell wall. मैंने आपको जब कोशिका भित्ति पढ़ाया था सेल वॉल, और बताया था कि वो किससे बने होते हैं, सेल्यूलोज से बने होते हैं। ठीक है, और सेल्यूलोज क्या है? पॉलीसेकेराइड है। And the tough outer skeleton of insect. Insect जो होते हैं कीड़े, कीड़े के ऊपर में आप देखेंगे कि एक तरह का एक बहुत ही इस तरह से, इस तरह करके बहुत ही एक मजबूत ऊपर में आवरण पाया जाता है। ये किस चीज़ का बना होता है? कीड़ों में, तिलचट्टा में आप देखिएगा ऊपर का आवरण एकदम लाल जैसा होता है और बड़ा टफ होता है। ये बने होते हैं काइटिन से, और काइटिन क्या है? काइटिन एक पॉलीसेकेराइड है। काइटिन क्या है? पॉलीसेकेराइड्स है, ठीक है। And the tough outer skeleton of insect, जो इंसेक्ट हैं, कीड़े हैं, उनका जो आउटर स्केलेटन है वो बहुत टफ होता है। किसकी वजह से होता है? काइटिन की वजह से होता है। और काइटिन क्या है? पॉलीसेकेराइड्स है। The chain in polysaccharides में भी क्या क्या हो सकते हैं? ब्रांच्ड भी हो सकते हैं, so that the molecule looks like a tree with branches and twigs. Unbranched भी हो सकते हैं, where the molecule is a straight line. Example glycogen that human and animal store in liver and muscle. Liver और मसल में हम ग्लाइकोजन को स्टोर करते हैं। और है starches, not water soluble, human and animal digest them using amylase enzyme. तो स्टार्चेज कहाँ पाए जाते हैं? पौधों में, पौधों के पत्तियों में ये जाके स्टोर होते हैं। तो हम तो पत्ती तो खाते हैं, हम लोग कोई भी साग खाए या कोई भी प्लांट का प्रोडक्ट खाए तो उसमें क्या पाए जाते हैं? स्टार्च पाए जाते हैं। तो स्टार्च का शरीर में पाचन होगा तो कहाँ होता है? तो हमारे लार ग्रंथि में पाए जाते हैं एक एंजाइम, जिसको क्या कहते हैं? एमाइलेज कहते हैं। एमाइलेज लिखा हुआ है, देखिए, एमाइलेज एंजाइम हमारे लार में पाए जाते हैं। और एमाइलेज एंजाइम के ही क्या करता है? स्टार्च को पचाता है। तो आपको अगर पूछा जाए कि स्टार्च डाइजेस्टिव एंजाइम्स हमारे शरीर में कहाँ पाए जाते हैं, तो आप कहेंगे मुख गुहा के लार में, ठीक है। उसके बाद है cellulose, main structural constituents of plant. पौधे का जो कोशिका भित्ति है, कोशिका भित्ति सेल वॉल, वो किससे बने होते हैं? सेल्यूलोज से बने होते हैं। और सेल्यूलोज क्या है? एक तरह का पॉलीसेकेराइड ही है। तो ये क्या है? Main structural constituents of plant. जो प्लांट का जो स्ट्रक्चर है उसका मेन कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या है? सेल्यूलोज। सेल्यूलोज क्या है? पॉलीसेकेराइड्स। अब सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स क्या क्या हैं? So monosaccharides and disaccharides are simple carbohydrate. Monosaccharide और डाइसेक्राइड क्या है? सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स हैं। एंड पॉलीसेकेराइड्स आर कॉम्प्लेक्स. और जो पॉलीसेकेराइड्स होते हैं वो क्या होते हैं? कॉम्प्लेक्स होते हैं, जटिल होते हैं। सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं? शुगर्स को हम, शुगर जो होते हैं चीनी, उसी को हम क्या बोलते हैं? Simple carbohydrate. इसमें क्या होते हैं? कंसिस्ट ऑफ जस्ट वन और टू मॉलिक्यूल, केवल एक या दो अणुओं से मिलकर बने होते हैं। Provides a rapid source of energy, शरीर में ऊर्जा का ये क्या है? मुख्य स्रोत है। But the consumer soon feels hungry again, क्योंकि ये बहुत जल्दी इनका पाचन हो जाता है, इसलिए भूख जल्दी लग जाता है इसको खाने के बावजूद भी। क्या क्या एग्जाम्पल हैं? ब्रेड, चीनी, sugars and candies. Candies, sugar और ब्रेड किसका उदाहरण है? सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स का। Complex carbohydrate consist of long chain of sugar molecule. तो जितने भी ग्रेन्स हैं, अनाज हैं और जो भी फूड्स हैं, खाद्य पदार्थ हैं, that still have their fibre in are complex carbohydrate. तो सारा जो अनाज हो गया और जो फूड हो गया उसको हम क्या कहते हैं, वो क्या है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स हैं। They tend to fill you up for longer time, longer समय तक, लंबे समय तक हमें भूख नहीं लगने देते हैं कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट अगर आप लेंगे तो। They are considered more healthful, ये हमारे लिए क्या है, बहुत ही ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक है। As they contain more vitamins, और इसमें क्या होते हैं, विटामिन्स भी बहुत ज़्यादा होता है, खनिज भी, मिनरल्स भी होते हैं और फाइबर, रुक्षांश भी इसमें पाए जाते हैं। एग्जाम्पल इंक्लूड्स, क्या क्या एग्जाम्पल हैं कार्बो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स के? ये फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, पल्सेस मतलब जो आ, आपके दालिया दाल हो गए, and whole meal pasta. Pasta में भी क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं। तो फ्रूट्स, वेजिटेबल, पल्सेस और होल मील पास्ता, ये इस किसके उदाहरण हैं, कॉम्प्लेक्स जटिल कार्बोहाइड्रेट्स के। तो बहुत लोग अपने पेट निकलने की समस्या से परेशान रहते हैं, है ना। बहुत लोग बोलते हैं हमारी ओबेसिटी बढ़ रही है, वेट बढ़ रही है, वेट कंट्रोल कैसे करें, डाइटरी कंट्रोल कैसे करें। तो आप किसी भी डाइटिशियन के पास जाइएगा तो वो बोलेगा क्या है, कार्बोहाइड्रेट को क्या करो, लोअर करो और प्रोटीन कंटेंट को क्या करो, ऊपर बढ़ाओ। अर्थात कार्बोहाइड्रेट को आपको कम लेना है और प्रोटीन की मात्रा को बढ़ाना है अपने भोजन में, ठीक है। तो प्रोटीन के जो रिच सोर्स होंगे, जैसे आपके सीड्स हो गए, बहुत सारे वेजिटेबल के सीड्स होते हैं, और आपके स्प्राउट्स हो गए, पनीर हो गए, आपको ना दलिया हो गया, ओट्स हो गया, ये सबको आपको भोजन में बढ़ाना है और साथ साथ फ्रूट्स इत्यादि जो एंटीऑक्सीडेंट हैं उनको लेना है। और क्या छोड़ना है, जटिल कार्बोहाइड्रेट्स को छोड़ना है, ब्रेड्स को छोड़ना है, चावल को छोड़ना है। जो जो सोर्स है कार्बोहाइड्रेट को उसको आपको कम करते जाना है, लिपिड फैट्स को कम करना है और प्रोटीन की मात्रा को ऊपर बढ़ाना है। ग्रिल्ड चिकन में भी बहुत सारे प्रोटीन पाए जाते हैं। तो हम जो भी डाइट कर डाइटिशियंस होते हैं, अगर आपके वेट कंट्रोल करना है तो बताते हैं कि कार्बोहाइड्रेट्स को आप लोअर करो, प्रोटीन की मात्रा को बढ़ाओ भोजन में, ठीक है। प्रोटीन की मात्रा अगर आप बढ़ाएंगे, होल ग्रेन्स जैसे आप लेते हैं, जटिल कार्बोहाइड्रेट है, और जो आपके दलिया ओट्स वगैरह हो गए, ये क्या करते हैं, लंबे समय तक आपको पेट को भरे रखते हैं, अर्थात आपको भूख नहीं लगता है। एकमात्र हम भोजन क्यों करते हैं, भूख लगने का सेंसेशन होता है तभी तो भोजन करते हैं। और अगर हमारा पेट भरा हुआ लगे तो हम भोजन करेंगे नहीं। तो ये जो पदार्थ जो जो मैंने आपको बताया अभी, दलिया ओट्स वगैरह, ये आपको लंबे समय तक फिल्ड करके रखते हैं ताकि भूख ना लगे, ठीक है।
Good carbohydrates versus bad carbohydrates. Good carbohydrate क्या है, बैड कार्बोहाइड्रेट्स क्या है? तो बैड कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं? Carbohydrates commonly considered bad include pastries. जो पेस्ट्रीज हम लोग खाते हैं वो क्या है? बैड कार्बोहाइड्रेट है, बुरा कार्बोहाइड्रेट है। सोडा जो पीते हैं हम लोग वो भी क्या है? बैड कार्बोहाइड्रेट्स है। Highly processed foods, white, white rice, highly processed food का मतलब जो मैदा हो गया आपका, मैदा भी क्या है? बैड कार्बोहाइड्रेट्स है। वाइट राइस वही मैदा, वाइट ब्रेड, ब्रेड जो हम लोग खाते हैं, and other white flour mill, सफ़ेद आटा का जो, जो भी फूड बनता हो, ये सब क्या है? बैड कार्बोहाइड्रेट्स हैं। These are foods with simple carbohydrates. क्यों? क्योंकि इसमें सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स पाया जाता है। हमें क्या खाना है? जटिल वाला को खाना है, सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स। गुड कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं? ये तो, ये तो बैड हो गया। गुड कार्बोहाइड्रेट्स, तो carbohydrates usually considered good are complex carbohydrate, जैसे होल ग्रेन। तो ये क्या है? कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट हमारे लिए गुड कार्बोहाइड्रेट माना जाता है। Such as whole grain, fruits, fruits के बाद वेजिटेबल्स, बीन्स एंड लेग्यूम्स, जो सीड्स होते हैं लेग्यूम्स के, ये सब सब क्या है? आपके जटिल कार्बोहाइड्रेट हैं, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट हैं। लंबे समय तक ये पेट में बने रहते हैं, भूख नहीं लगने देते हैं, जिसकी वजह से हम एक्सेसिव जो फीडिंग की हमारी आदत है वो रुक जाती है। These are not only processed, ये प्रोसेस्ड ही नहीं होते हैं बल्कि slowly, these are not only processed more slowly but they also contain bounty of other nutrients. बहुत देर से इनका पाचन होता है, केवल देर से पाचन ही नहीं होता है और इनमें बहुत सारे अदर पोषक तत्व भी पाए जाते हैं। देखिए डिफरेंसेस है किसमें किसमें, बैड कार्बोहाइड्रेट्स और गुड कार्बोहाइड्रेट्स में। सो गुड कार्बोहाइड्रेट्स क्या क्या हैं? लो और मॉडरेट इन कैलोरीज, जिनमें कैलोरीज क्या हो, ज़्यादा ना हो। हाई इन न्यूट्रिएंट्स, जिसमें पोषक तत्व क्या हो, ज़्यादा हो। Devoid of refined sugars and refined grains, जो रिफाइंड शुगर हम लोग लेते हैं, प्रोसेस्ड शुगर, ब्राउन शुगर जो लेते हैं वो, और रिफाइंड ग्रेन्स जो होता है उसको हमें नहीं लेना है। वो क्या है, वो, वो क्या है, गुड कार्बोहाइड्रेट्स है, उसी को हमें लेना चाहिए। मतलब अनप्रोसेस्ड जो फूड है उसको हमें लेना चाहिए। High in naturally occurring fibre, जो प्राकृतिक रूप से रुक्षांश जिसमें ज़्यादा हो वो गुड कार्बोहाइड्रेट्स है। सोडियम जिसमें कम हो वो गुड कार्बोहाइड्रेट है। लो इन सैचुरेटेड फैट, संतृप्त वसा जिसमें कम हो वो क्या है, गुड कार्बोहाइड्रेट्स है। वेरी लो इन और devoid of cholesterol and trans fat, जिसमें ट्रांस फैट और कोलेस्ट्रॉल ना हो वो हमारे लिए क्या है, गुड कार्बोहाइड्रेट्स है।
बैड कार्बोहाइड्रेट्स क्या है? जिसमें कैलोरी क्या हो, ज़्यादा हो, high calories. Low in many nutrients, उसमें पोषक तत्व क्या है, कम हो, कम है तो वो क्या है, बैड कार्बोहाइड्रेट्स हैं। Full of refined sugar, refined sugar जैसे कि like white sugar, honey and high in refined grains like white flour. जो भी रिफाइंड फ्लोर है, रिफाइंड शुगर है, सिंपल शुगर जो वाइट शुगर हम लोग खाते हैं, और जो हनी है, मधु है, और वाइट फ्लोर जो सफ़ेद आटा हुआ, ये सब सब क्या माना जाता है, बैड कार्बोहाइड्रेट्स माने जाते हैं। इनमें लो इन फाइबर, रुक्षांश की मात्रा भी कम होती है, फाइबर कम होते हैं। हाई इन सोडियम, इनमें सोडियम भी क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं। Sometimes high in saturated fat, इनमें संतृप्त वसा भी कभी-कभी क्या होते हैं, ज़्यादा हो जाते हैं। अगर संतृप्त वसा ज़्यादा हो गया, सैचुरेटेड फैट ज़्यादा हो गया, तो इसको हम बोलेंगे bad carbohydrates. Sometimes high in cholesterol, इनमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा भी कभी-कभी क्या होती है, ज़्यादा हो जाएगी, तो भी क्या बोलेंगे, bad carbohydrates. And trans fat, अगर इसमें कोलेस्ट्रॉल और ट्रांसफैट क्या होंगे, ज़्यादा होंगे। यहाँ कोलेस्ट्रॉल और ट्रांसफैट क्या है, कम है। लो यहाँ पर फैट होना चाहिए, यहाँ फैट हाई है। तो ये गुड और कार्बो बैड कार्बोहाइड्रेट्स हैं। गुड कार्बोहाइड्रेट्स हमें हेल्दी रखने के लिए अच्छे स्रोत हैं, अच्छे सोर्स हैं, तो हमें ऐसे भोजन के सोर्स को खोजना चाहिए जिसमें गुड क्वालिटी ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स हो। Bad carbohydrate, bad quality of carbohydrates को हमें दूर रखना चाहिए अगर हमें लंबे समय तक हेल्दी रहना है तब। देखिए ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या होता है। Not the type of carbohydrate but rather the carbohydrate glycemic index, relative ranking of carbohydrate in foods according to how they affect blood glucose level. Carbohydrate जो है वो उनका क्या प्रभाव है हमारे ब्लड ग्लूकोज के लेवल में, उसी को हम बोलते हैं glycemic index. High glycemic foods like pastries raises blood sugar highly and rapidly. जो पेस्ट्रीज होते हैं वो क्या है, उनमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स हाई होता है। हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स, इसका क्या मतलब है कि वो रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को बढ़ा देते हैं। Low glycemic foods raises gently and to a lesser degree. जो लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फूड होते हैं वो क्या करते हैं, ब्लड ग्लूकोज के लेवल को मतलब एक निश्चित, आ, निश्चित अमाउंट में बढ़ाते हैं, यानी कि रैपिडली बहुत ज़्यादा अचानक से बढ़ा दिए, ठीक है। High glycemic index carbohydrates are those which are rapidly digested. ऐसे हाईली ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड किसको कहते हैं, जो कि रैपिडली डाइजेस्ट हो जाए, मतलब उनकी पाचन बहुत जल्दी हो जाए। Absorbed and metabolized and result in marked, marked fluctuations in blood sugars. ये क्या होते हैं, बहुत जल्दी इनका पाचन हो जाएगा, बहुत जल्दी अवशोषण हो जाएगा और बहुत जल्दी इनका मेटाबोलाइज्ड भी हो जाएंगे। Result in marked functions in blood sugar, और इनमें ये क्या करेंगे, तुरंत रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को बढ़ा देंगे।
लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स कार्बोहाइड्रेट्स क्या करते हैं? The ones that produce smaller functions in your blood glucose and insulin level. तो लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स कार्बोहाइड्रेट्स ऐसे कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो रक्त में ग्लूकोज और इंसुलिन के लेवल को क्या रखे, बना के रखे, उनको रैपिडली बढ़ाए नहीं। Is one of the secrets of long term health. लंबे समय तक स्वस्थ रहने के लिए क्या है, ये रामबाण है, ठीक है। Reducing your risk of type 2 diabetes and heart disease. अगर आप लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स कार्बोहाइड्रेट का इस्तेमाल करते हैं तो लंबे समय तक स्वस्थ रह सकते हैं। और स्वस्थ, स्वस्थ रहने के लिए क्या है, हमें रोग से मुक्त होना पड़ेगा, बीमारियों से मुक्त होना पड़ेगा। तो अगर आप लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले कार्बोहाइड्रेट्स का इस्तेमाल करते हैं तो आप टाइप 2 डायबिटीज और हार्ट डिजीज दोनों से आप बच सकते हैं, इनके कुप्रभाव से बच सकते हैं। देखिए digestion and absorption of carbohydrate, कहाँ कहाँ डाइजेशन होता है? सबसे पहला डाइजेशन कहाँ हो रहा है? मुंह में हो रहा है, माउथ में, माउथ में। This enzyme salivary amylase कहाँ पाया जाता है? सेलेवरी एमाइलेज, सेलेवरी एमाइलेज हमारे मुख गुहा में, बकल कैविटी में, अंदर में क्या होते हैं? लार ग्रंथि होते हैं, ठीक है। उसी में क्या पाया जाता है enzyme? Salivary amylase begins break down starch into shorter polysaccharide. Amylase, amylase enzyme अभी आपको बताया था हमने। तो जो कार्बोहाइड्रेट का पाचन कहाँ से शुरू हो जाता है? मुख गुहा से शुरू हो जाता है। और मुख गुहा में लार ग्रंथि पाए जाते हैं और लार ग्रंथि कौन सा एंजाइम सिक्रेट करता है? एमाइलेज। और एमाइलेज क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट पॉलीसेकेराइड्स को तोड़ना शुरू कर देता है, ठीक है। उसके बाद जो आपके फूड हैं वो कहाँ आएंगे? स्टोमक में आएंगे, पेट में आएंगे, उदर में आएंगे। सेलिवरी एमाइलेज उदर में आने के बाद क्या हो जाते हैं? इनएक्टिव हो जाते हैं। And no further carbohydrate digestion occurs. और उदर में, पेट में आने के बाद फिर से कार्बोहाइड्रेट का कोई डाइजेशन नहीं होता है। फिर भोजन कहाँ आता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है। Majority of starch digestion and breakdown of disaccharide occurs here. जितने भी पॉलीसेकेराइड्स हैं, स्टार्च हैं और जो आपके डाइसेकेराइड्स हैं, उनका मोस्टली, मोस्टली ब्रेकडाउन, पाचन कहाँ हो जाता है? छोटी आंत में होता है। छोटी आंत में पेनक्रियाज का जो रस आता है, पेनक्रिएटिक रस, पेनक्रिएटिक एंजाइम जो आता है, उसमें क्या होते हैं? एमाइलेज होते हैं जो स्टार्च को ब्रेकडाउन कर देगा, तोड़ देगा। मोनोसेक्राइड, डाइसेक्राइड और ओलिगोसेक्राइड्स को भी तोड़ता है। हम लोग पाचन में पढ़ेंगे आगे।
सो द डाइज फिर फिर चौथा में कहा, चौथा में है the digestion of carbohydrates is completed by the enzyme attached to the brush border of the small intestine. Small intestine का ल्यूमेन आप चेक करिएगा तो इस तरह से क्या होते हैं, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है, ब्रश बॉर्डर्स होते हैं। ब्रश बॉर्डर्स में रिमेनिंग जो पॉलीसेक्राइड, डाइसेक्राइड, मोनोसेक्राइड बने हैं उन क्या हो जाएंगे, उनको तोड़ दिया जाएगा और तोड़ने के पश्चात क्या बनेंगे, मोनोसेक्राइड्स बन जाएंगे। तो पाचन क्या है, जटिल कार्ब जटिल कार्बनिक पदार्थ का स्मॉलेस्ट कार्बनिक पदार्थ में रूपांतरण। जटिल क्या लिए थे, पॉलीसेक्राइड। पाचन हुआ, टूटा, किसके उपस्थिति में, एंजाइम की उपस्थिति में, क्या बनाया, मोनोसेक्राइड बनाया। ठीक है, पांचवा आया लार्ज इंटेस्टाइन में, fibre and other indigestible carbohydrates are partially break down by bacteria. हमारे जो बड़ी आंत होती है उसमें बैक्टीरिया पाए जाते हैं कोलोन में, कोलोन बैक्टीरिया कहते हैं। वो क्या कहते हैं, फाइबर को और जो जो इनडाइजेस्टेबल कंपोनेंट है उसको क्या करेंगे, डाइजेस्ट करेंगे। To form short chain fatty acids and gas, the remaining fibre is excreted in the faeces. Faeces का मतलब जो मल होता है, जहां पर वाटर का एब्जॉर्प्शन हो जाता है, तो लार्ज अमाउंट, लार्ज इंटेस्टाइन का वो last part colon, rectum colon में आते हैं, तो रेक्टम से वो क्या होते हैं, बाहर कर दिए जाते हैं। तो ये है कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन। क्या कार्य हैं कार्बोहाइड्रेट्स के? Provides the body provides the body with energy, हमारे शरीर में ऊर्जा प्रदान करते हैं। Provides fuel for the central nervous system, जो हमारे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र हैं उसके लिए ईंधन का काम करता है। Influence heat health and diabetes, diabetes को भी कंट्रोल करता है। And energy for working muscles, हमारे मांसपेशियों को कार्य करने के लिए ऊर्जा प्रदान करता है। Sparing the use of protein for energy, protein का इस्तेमाल करता है ऊर्जा के उत्पादन करने के लिए। Avoiding ketosis from the breakdown of fatty acids, fatty अम्ल जब टूटता है बहुत ज़्यादा हमारे शरीर में उसको बोलते हैं कीटोसिस, उसको भी ये रोकता है। Cellular and protein recognition, biological recognition, cellular and protein recognition भी इसका काम है। प्रमोट डाइजेस्टिव हेल्थ, पाचन जो स्वास्थ्य, डाइजेस्टिव हेल्थ जो है, पाचन संबंधी जो समस्या ना हो, तो पाचन रूप से हम स्वस्थ रहें, तो वो किसके कारण है, कार्बोहाइड्रेट्स के कारण है। तो कार्बोहाइड्रेट्स में हम लोगों ने ये देखा, आगे हम देखेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में प्रोटीन्स के बारे में।